Hello everyone, welcome back to our channel yashsir's charismatic chemistry. आपका हमारे चैनल पे स्वागत है। सो, हम जो कंटिन्यू कर रहे हैं वो है हमारी ट्वेल्थ बायोलॉजी की series that is respiration and circulation. तो हमने Respiration का पार्ट ऑलरेडी खत्म कर दिया, इसके हमने पांच वीडियोस ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं जिसमें हमने बहुत डिटेल में एक एक बारीकी के साथ हर कुछ डिस्कस किया था। सो, आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है, नीट एवं आपके बोर्ड एग्जाम्स के लिए भी। So please go and check that videos. So last lecture में जो हमने डिस्कस किया था वो था circulation का इंट्रोडक्टरी पार्ट। सो आज जो हम करेंगे देखेंगे कि ये circulation कितने पार्ट्स में डिवाइड है, तो थोड़ा और इंट्रोडक्शन का एक्सटेंशन है ये। सो आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आप लोग के साथ एक चीज़ शेयर करना चाहूँगा कि हमने सिर्फ सुना था जब हम पढ़ते थे कि लोग अगर चाहें तो आपको ताज से, तिनके से लेके ताज तक पहुँचा देते हैं, लेकिन गाइस ये बात सच है, ये ऐसे सिर्फ फेंकने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, सच में दिल से बोल रहा हूँ कि आप लोगों ने जो सपोर्ट हमारे चैनल पे प्लस हमारी वीडियोस पे दिखा है दैट इज़ अनबिलीवेबल। और इसका हम लोग ताज तक तो नहीं पहुँचे दैट इज़ श्योर, बट हम ज़रूर तिनके से ऊपर आ चुके हैं। तो थैंक यू गाइस। अगर आप लोग ने ये वीडियो अगर आप देख रहे हैं तो ज़रूर अपना जो भी ओपिनियन रहे हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। सो बढ़ते हैं सीधे चैप्टर में आगे कि देखते हैं कि कैसे कैसे ये पूरा चीज़ डिवाइडेड है। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं circulation in animals के अंदर हम बात कर रहे हैं। सो animals का मैंने एक ऑलरेडी बहुत सारा वीडियो सीरीज़ अपलोड किया जहाँ पे मैंने एनिमल क्लासिफिकेशन की बात की है। तो गाइज वो आप वीडियो जाके ज़रूर देखिए क्योंकि वहाँ से आपकी बेसिक्स क्लियर हो जाएंगी animals के बारे में, ठीक है। और यहाँ पे जैसे कि आप लोग पढ़ोगे Annelida, जैसे यहाँ पे देखिए, फिर chordata, आर्थ्रोपोडा, ऐसे करके बहुत सारे नए नए टर्म होंगे जो लोग बच्चे लोग ने पढ़ा नहीं होगा। अदरवाइज जो ऑलरेडी ये सबसे आगे बढ़ चुके हैं तो उनके लिए ईजी रहेगा। For those who have not done क्या अपना जो बोलते हैं ना कि animal classification, those guys can go, go and watch that video. So start करते हैं कि हाई अप animals में circulation is carried out by special fluid, blood and lymph. अच्छा, दोनों में कुछ मामूली सा ही फर्क है। blood जो होता है वो ज़्यादा डेंस होता है, ज़्यादा प्रेशर होता है इसके अंदर, और lymph जो होता है वो थोड़ा कलर में भी लाइट होता है और इसकी जो डेंसिटी है वो भी कम होती है। बेसिक जो रहेगा मैं डिस्प्ले कर दूंगा आप लोग के लिए कि और क्या डिफरेंसेस हैं, सो ताकि और बच्चों का टाइम पास ना हो। सो स्टार्ट करते हैं blood vascular system. सो हमने देखा था टाइप ऑफ fluid के हिसाब से क्लासिफिकेशन, लास्ट वीडियो में बता रहा था टाइप ऑफ fluid के हिसाब से। तो एक होता था उसमें जो blood circulation system था, तो वो वाला पार्ट हम कवर कर रहे हैं। और ऐसे दो और होते हैं, हीमोली-, हीमोफिलिक भी होता है जहाँ पे हम लोग देखे थे cockroaches जैसे इसमें होता रहता है, और लिम्फेटिक था। तो हम जो कर रहे हैं that is blood circular system वाला। So higher animals from Annelida to chordata have a special circulating fluid. Fluid मतलब कोई आप लोग ऑलरेडी जानते हैं कि liquid material. The blood which is pumped to the tissue by the heart through the blood vessels, ठीक है। तो हार्ट समझिए अगर ऐसा बना है तो यहाँ से blood vessels बाहर जाते हैं, जो वो fluid मटीरियल, जो लिक्विड ही मटीरियल है उसको बाहर लेके जाते हैं। तो आप लोग ये चीज़ जानते हैं। अब यहाँ पे दो टाइप का है जो हमारा vascular system है, एक हो जाता है ओपन और दूसरा हो जाता है क्लोज्ड। दोनों के बारे में हम देखेंगे कि क्या है इसमें, इसमें दोनों में बेसिक फ़र्क क्या है और क्या क्या इनके सिमिलैरिटीज़ और स्पेशलिटीज़ भी हैं। So open circulation, in the animals having an open circulation blood is circulated through the body cavities, और body cavities को बोलते हैं haemocoels. क्या होता है body cavity? जैसे कि अगर ये आपकी कोई जनरल बॉडी स्ट्रक्चर है और ये समझिए ऑर्गन्स हैं यहाँ पे बीच में, तो ये जो खाली वाला पार्ट आपको ये सब दिख रहा है दैट इज body cavity. इसी body cavity को बोलते हैं haemocoels, ठीक है। तो body cavity जनरली ऐसी खाली नहीं रहती, यहाँ पे कोई ना कोई fluid भरा रहता है, ठीक है, जिसे हीमोलिम्फ बोलते हैं, जो आप लोग को मेंशन नहीं किया गया यहाँ पे, हीमोलिम्फ, ठीक है। lymph देखिए यहाँ से, तो हीमो मतलब blood से रिलेटेड और यहाँ पे lymph है, ठीक है, तो हीमोलिम्फ। आगे बढ़ते हैं, the visceral organs that is body organs और important organs lie in the blood filled with the body cavity. So देखिए यहाँ पे हमने ऑर्गन्स ड्रॉ किया था, तो ये देख रहे हैं cavity filled with the blood है, ये पूरा फील्ड किससे रहेगा, हीमोलिम्फ से फिल्ड रहेगा। Exchange of material takes place directly between blood and the cells और tissue of the body. अच्छा, आप लोग को पहले circulation के पहले, जैसे आप लोग को ऑलरेडी रहता है कि circulation होता ही क्यों है, why does circulation happen and why is the need of circulation, ठीक है। तो उसका बेसिक सा कुछ हम बोल सकते हैं कि रीजंस हैं, एक सेकंड से क्लियर कर लूँ। तो हम लोग बोल सकते हैं कि फर्स्ट रीज़न है to exchange the nutrients. Nutrients जैसे कि अगर हमारे ग्लूकोज के मॉलिक्यूल्स हो गए जो एनर्जी देते हैं, तो वो न्यूट्रिएंट्स को एक पार्ट ऑफ बॉडी से दूसरी पार्ट ऑफ बॉडी में ट्रांसफ़र करने के लिए इनका जनरल यूज़ होता है। सेकंड क्या हो सकता है, एक्सचेंज ऑफ गैसेस करने के लिए इनका यूज़ होता है, ऑफ गैसेस के लिए। और क्या हो सकता है, थर्ड लिख सकते हैं हम लोग कि वेस्ट मटेरियल को बॉडी से बाहर निकालने के लिए, वेस्ट मटेरियल। अच्छा, वेस्ट मटेरियल क्या हो सकते हैं आपके, वेस्ट मटेरियल क्या आपकी डेड सेल्स हो सकते हैं किसी की बॉडी के, और हमारे जो हमारे जो एंटीबॉडी एंटीजेंस की फाइट होती है तो वो जो वेस्ट मटेरियल हो सकता है। इवन जो और सारे डाइजेशन के बाद हमारे एक्सक्रीटा रहते हैं, that is all waste material को बॉडी से बाहर निकालने के लिए जो हम लोग सिस्टम यूज़ करते हैं वो है blood. इसलिए blood को कनेक्टिव टिश्यू भी बोला जाता है, ये ऑल सिस्टम को लिंक करती है।
ठीक है, तो ये आप लोग को पता रहेगा। सो बेसिक फंक्शंस ये हैं, न्यूट्रिएंट्स का ट्रांसफर, गैसेस का एक्सचेंज करना और वेस्ट मटेरियल को बॉडी से बाहर निकालना। आप और भी सर्च कर सकते हो, जैसे कि बॉडी में हमारे इम्यून सिस्टम को, या तो जब कोई एंटीजन हमारी जैसे कि पैथोजन जो आउटसाइड ऑफ दी बॉडी है वो हमारी बॉडी में एंटर कर गए तो उनसे लड़ने के लिए, उनसे फाइट करने के लिए हमारी इम्यून सिस्टम को अलर्ट पे लाना, ठीक है। तो ये सब काम होता है किसके थ्रू, circulation के थ्रू, ठीक है। तो आपको मल्टीपर्पज ऑफ ब्लड circulation समझना है, ठीक है। यहाँ से देखिए तो वही पार्ट को मेंशन कर रहा है कि ये क्या करता है, ब्लड और सेल्स के बीच में। तो जैसे कि अगर ब्लड जा रहा है तो सेल्स होते हैं और बहुत सारे सेल्स मिलके क्या बना रहेंगे, टिश्यू बना रहेंगे, ठीक है। The blood flows with the low pressure, very important point. आप लोग को ये पॉइंट याद रखना है कुछ भी करके। अगर आप लोग को नीट या कोई एग्जाम में पूछे या कहीं डिबेट में पूछे कि open circulation में प्रेशर ब्लड का कैसा मेंटेन होता है, लो प्रेशर होता है। लो क्यों होता है? क्योंकि उसके अंदर जो पिगमेंट्स लाइक haemoglobin एब्सेंट रहते हैं, ठीक है। ये देखिए, और ये देखिए not contains and respiratory gases are also not transferred, उनके लिए Respiration का अलग सिस्टम रहता है। तो दो चीज़ों आप जानते हो ऑलरेडी, और आप लोग जैसे केमिस्ट्री में ऑलरेडी पढ़े रहेंगे कि P V equals to N R T होता है, तो वहाँ से आप लोग जानते हो कि जितना ज़्यादा सब्सटेंस होता है उतना ज़्यादा प्रेशर। तो ये जो ब्लड, अगर समझिए ब्लड का, इसमें कैपिलरीज तो ऐसे होते नहीं है, लेकिन फॉर एग्जांपल ये कोई ब्लड वेसल है और उसके अंदर ऐसे ये पार्टिकल्स हैं, तो जितने ज़्यादा पार्टिकल्स होंगे उतने ज़्यादा प्रेशर इस ब्लड कैपिलरी के अंदर या ब्लड वेसल के अंदर होगा। तो ये आप लोग को बात ऑलरेडी पता है, ठीक है। सो इसमें क्या होता है, ओपन वाले में आप लोग को याद रख लेना है कि ओपन वाले में आपको लो ब्लड प्रेशर मिलेगा। क्यों लो ब्लड प्रेशर है? पहला कि इसके अंदर haemoglobin नहीं है, और दूसरा रेस्पि-, respiratory gases ये एक्सचेंज नहीं करता, जैसे कि O two and C O two. और एक रीज़न मैं बताता हूँ आप लोग को, जैसे कि ये ब-, जो जनरली ये एन-, जिसमें open circulation होता है वो एनिमल्स जो होते हैं वो साइज में स्मॉल होते हैं। साइज में स्मॉल होने से उनके पास एनर्जी भी बहुत कम होती है। सो एनर्जी कम होने से वो क्या कर सकते हैं, ब्लड को हाई हार्ट के थ्रू हाई प्रेशर के साथ पंप नहीं कर पाते, हाई प्रेशर के साथ पंप नहीं कर पाते, ठीक है, क्योंकि एनर्जी ही कम है। एनर्जी क्यों कम है? क्योंकि साइज कम है। और एक चौथी चीज कि हार्ट से जनरली क्या होता है, हार्ट से अगर आपको प्रेशर के साथ इसे ट्रांसफर करना है तो जनरली वेसल्स होने चाहिए जो हार्ट से लेके जाएं, ऐसे ब्लड वेसल्स होने चाहिए। लेकिन जो हमारा ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम है इसमें स्पेशलाइज्ड Specialised system of artery और वेंस नहीं होते हैं, ये बात ध्यान रखिए आप लोग। जैसे कि हम पढ़ेंगे ह्यूमंस के बारे में तो वहाँ पे देखोगे आप एओर्टा के बारे में, पल्मोनरी वेंस, तो वहाँ पे ब्लड वेसल की साइज बहुत मैटर कर जाती है। जैसे कि हमारा एओर्टा बहुत मोटा रहता है, वहीं पे पल्मोनरी वेंस पतली पतली होती हैं ऐसे। तो ये क्यों ऐसे पतली होती है, ये ऐसे क्यों एकदम मोटा होता है, तो इसका रीजन है, इसका एक ही रीजन है, ब्लड प्रेशर मेंटेन करने के लिए। अब वहाँ पे मैं आपको स्ट्रक्चर के थ्रू समझा भी दूंगा, तो लेकिन आप लोग को यहाँ से समझ जाना है कि why does the open circulatory system have low blood pressure, ये रीजंस है और यहाँ पे मैंने एक्स्ट्रा रीजंस मेंशन करके रख दिया आपको। और किसमें होता है ये आर्थ्रोपोडा। आर्थ्रोपोडा का मतलब होता है जिसके कि जहाँ पे जो उनके अपेंडेजेस हैं वो थोरैक्स रीजन से अटैच रहते हैं, एग्जाम्पल cockroach. सो अगर जो लोग को अभी भी डाउट है कि ये सब कैसे क्लासीफाई, ये सब कैसे क्लासीफाई है, वो मेरी वीडियो जैसे मैंने स्टार्ट में बोला जाके जरूर एक बार चेक करें। बहुत ईजी लैंग्वेज में मैंने आ, उसे इंग्लिश बोलते हैं ना, हिंदी इंग्लिश लैंग्वेज में मैंने उसे समझाने की कोशिश की है। सो गाइज जो अब आप वहाँ पे जाइए और ज़रूर वीडियो को देखिए, अगर आपको पसंद आए तो लाइक, उसे लाइक और कमेंट भी करिए। देखिए वो जो डायग्राम मैंने बनाया था उसी का ये पार्ट है कि कैसे ये visceral ऑर्गन या मेन ऑर्गन उनके पार्ट होते हैं। अब दूसरा हम जो चल रहे हैं वो है Closed circulation का। So second type in all vertebrates. Vertebrates कौन होते हैं? जिनके अंदर वर्टिब्रल कॉलम प्रेजेंट होता है। वर्टिब्रल कॉलम क्या होता है? जो उन्हें उनकी पूरी पूरी बॉडी को क्या करता है, एक बेस प्रोवाइड करता है कि वो जैसे भी इसका स्ट्रक्चर है मेंटेन हो। High higher molluscs and annelids important, ये बच्चे भूल सकते हैं कि जनरली क्योंकि आप लोग को जब बुक में क्लासिफिकेशन कराते हैं ना तो कैसे कराते हैं, प्लेटी प्लेटी हेलमिन्थस के बाद एस्क हेलमिन्थस में जाते हैं, एस्क हेलमिन्थस के बाद एनेलिड में जाते हैं, फिर उसके बाद आता है आर्थ्रोपोडा और आर्थ्रोपोडा के बाद मोलस्का। और ऐसे हमको अगर दिमाग में बैठा है तो लगता है कि मोलस्का के आगे जो आते हैं उनके अंदर जैसे इक्योडर इकिनोडर्माटा और हमारा हेमिकॉर्डेटा ऐसे रहेगा। लेकिन एक बात ध्यान रखना है कि क्लोज सिस्टम पाया जाता है एनालिड्स में भी, लाइक अर्थवॉर्म, ध्यान रखिए इस बात को। तो इसलिए मैं इसे प्रिसाइज कर रहा हूँ कि एनालिड्स में भी ये क्लोज सिस्टम मिल सकता है। Blood is circulated all over the body through a network of blood vessels. Network of blood vessels, blood vessels होते हैं। देखिए यहाँ पे जैसे मैं बता रहा था कि हमारे ओपन वाले में एब्सेंट होता है लेकिन यहाँ पे प्रेजेंट है, तो नोटिस करिए इस बात को। In this type of circulation body blood flows within the blood vessels and does not come in direct contact with the cells and body tissue. जैसे कि क्या बोलने की कोशिश कर रहा है ये, यहाँ पे जो अगर समझिए हार्ट हमारा है, इसने अगर ब्लड पंप कर दिया तो यहाँ से समझिए आपको अब याद हो जाना चाहिए कि जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड, अब मैं बार बार रिपीट करूँगा सो दैट कि जिनको नहीं भी मालूम है वो याद कर लें। ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी होता है आर्टरी में, आर्टरी या जो रेड कलर के आपको डायग्राम में जो भी ब्लड वेसल्स दिखे हैं रेड कलर के, वो आर्टरी होते हैं। वहीं पे ये कैपिलरीज मतलब छोटे छोटे पार्ट्स में ऐसे डिवाइड होते हैं। क्यों डिवाइड होते हैं? इससे प्रेशर और बढ़ जाता है और प्रेशर बढ़ने से यहाँ से ये जो रिक्वायर्ड हमारी बॉडी के पार्ट्स हैं वो इसे एब्जॉर्ब कर पाते हैं। फिर इसके बाद क्या होता है, जब रिक्वायर्ड बॉडी पार्ट इसको एब्जॉर्ब कर लेते हैं, फिर वहाँ से कलेक्टिंग ऐसे कैपिलरीज निकलते हैं, वो जमा होते हैं और वापस से हार्ट की तरफ लेके जाते हैं। तो ये बन जाता है वेन। वेन अब ऑक्सीजनेटेड का उल्टा क्या हो जाता है, डीऑक्सीजनेटेड। डीऑक्सीजनेटेड मतलब जिसके अंदर ऑक्सीजन नहीं है, ऑक्सीजनेटेड मतलब जिसके पास ऑक्सीजन है। तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कौन कैरी करता है, वेन। और इसे जनरली डायग्राम में हम ब्लू कलर से दिखाते हैं, ध्यान रखिए सब बात। तो अब आपको यहाँ पे समझ चुका है कि ये डायरेक्ट कांटेक्ट में क्यों नहीं आता है, क्योंकि ये ब्लड वेसल्स लेके जाते हैं, फिर छोटे छोटे कैपिलरीज में डिवाइड होते हैं। अब प्रेशर मेंटेन करके ऐसे बहुत सारे पार्ट्स हो सकते हैं, लंग्स, लंग्स सॉरी लंग्स को भी ज़रूरत पड़ती है हमारे ऑक्सीजन की। तो हमारे और ऑर्गन हो गए जैसे कि हमारा पैंक्रियाज हो गया, किडनी हो गई, हमारे बॉडी के और मसल टिश्यूज हो गए, उनको एनर्जी चाहिए। तो हर जगह आपको ये सिस्टम हर जगह मिलेगी, हर एक पार्ट में। तो वहाँ पे क्या होता है, ब्लड इन्हीं के अंदर से ऐसे फ्लो होता है। इसे मैं दिखा देता हूँ आपको, इनके अंदर से ही ऐसे ऐसे फ्लो होता है जहाँ पे भी हो। और बाहर डायरेक्ट कांटेक्ट में जैसे ये, ये खाली कैविटी आपको दिख रही होगी, एक सेकेंड, ये खाली कैविटी दिख रही है, यहाँ पे नहीं आएगा वो। अगर ये आपकी यहाँ पे खाली की कैविटी में आ रहा है, मतलब क्या हो रहा है, आपको नियरली हैमरेज बोलते हैं, तो वो कंडीशन आपकी आ चुकी है। और ये ब्लड लॉस को कैसे भी डॉक्टर्स के थ्रू और ऑपरेशन के थ्रू कैसे भी स्टॉप करना कर, पड़ेगा, अदरवाइज आपकी सक, आप आ, बोलते हैं ना डेथ को सकम हो सकते हो। तो इसी तरह से ये यहाँ पे डिवाइड होगा, फिर वेंस के थ्रू वापस से हमारे हार्ट में पहुँच जाएगा। तो देख रहे हैं यहाँ पे कहीं भी ये पूरा कॉन्टैक्ट में नहीं आता हमारे बॉडी कैविटी के साथ, और ये पूरा का पूरा क्लोज सिस्टम है। नेक्स्ट चलते हैं, Exchange of material between the blood and body tissue is through an intermediate fluid called lymph. अब ये जो कैपिलरीज आपको बताया था lymph, एक सेकेंड।
ये जो हमारा lymph है, यहाँ पे जो मैं दिखाना चाह रहा था जैसे कि कैपिलरीज बने, यहीं पे आपकी बॉडी से lymph, एक सेकेंड, ऐसे lymph रहते हैं। और lymph जनरली क्या होता है, जैसा मैंने ड्रॉ किया येलो कलर का लिक्विड रहता है। अब ये इसमें जनरली डब्ल्यू बी सीज रहते हैं, वाइट ब्लड कॉर्पसल्स रहते हैं। इसका कोई टेंशन मत लीजिए, इसी चैप्टर में मैं आपको W B C, R B C, platelets और जितने सारे आपकी बॉडी में आ, बोलते हैं ना कि ब्लड पा-, पार्टिकल्स होंगे उनके बारे में डिटेल में बताऊंगा, और ऐसा बताऊंगा ताकि आपको लाइफ लॉन्ग याद रहे और रटने की ज़रूरत ना पड़े। सो ये जनरली क्या होते हैं, यहाँ पे ऐसे इंटरवेंशन करते रहते हैं, यहाँ पे रहते हैं, और इनमें ये जो हमारे ब्लड कैपिलरीज के जो ब्लड आ रहा है इनमें मिक्स होके हर जगह हमारे जो टिश्यू रिक्वायर्ड है उसमें स्प्रेड होता है। सो हमारे ब्लड के जो न्यूट्रिएंट्स तो वो तो ट्रांसफ़र हुए ही, प्लस हमारे lymph जो lymph जो डब्ल्यू बी सी कैरी होता है वो भी सिस्टम के पास, हमारे टिश्यू के पास पहुंच जाता है। अच्छा, यह lymph नाम कहाँ से है? हमारे लिम्फेटिक सिस्टम से, लिम्फेटिक सिस्टम से नाम आया है। अच्छा, लिम्फेटिक सिस्टम किससे जुड़ा है? lymph नोड से। lymph नोड्स हमारी बॉडी जैसे नाम लिखा है नोड्स, उसी तरह से हमारी ह्यूमन बॉडी में बहुत सारे सेंटर्स होते हैं, सेंटर्स होते हैं lymph के। जो lymph का काम भी बता दिया आप, आप यहाँ से डब्ल्यू बी सी से समझ सकते हो कि क्या होता है, हमारी बॉडी की इम्यून रिस्पॉन्स है ये। तो इनके थ्रू जो एक्चुअली ब्लड क्या होता है हमारे tissues तक पहुंचता है। तो ये बात आपको ध्यान रखना है, और ये सब हम डिटेल में करेंगे, कोई बात नहीं, आपको सिर्फ मैं इंट्रोड्यूस करा रहा हूँ वर्ड से, सो that कि you get use to these words. आगे बढ़ते हैं। Blood flows with higher pressure, ध्यान रखिए कंपैरिजन एक मिल चुका आपको। एंड कंटेन्स, क्यों हाई प्रेशर होगा? क्योंकि इसके पास पार्टिकल्स भी होंगे जैसे कि haemoglobin, H B and respiratory gases like oxygen and C O two. और कभी-कभी जिनमें अच्छे से Respiration नहीं हो रहा उनके अंदर कार्बन मोनोऑक्साइड भी हो सकता है, that is very dangerous for the body. The close, अभी close circulation can be divided into two main types like a single and double circulation. So देखिए क्लोज वाले का डिवीजन हो रहा है, ना कि ओपन वाले का। हमने यहाँ पे दो देख लिया है, एक है हमारा ओपन जिसका एग्जाम्पल था आर्थ्रोपोडा cockroach, closed higher mollusca और Annelida और हमारे वर्टिब्रेटा। अब क्लोज को मैं दो पार्ट में डिवाइड करने जा रहा हूं, सिंगल होगा एक और एक होगा डबल।
जो भी डिफरेंसेस रहेंगे प्लीज़ आप लोग उसे याद कर लीजिएगा सो दैट कि आज एक ही बार में आप लोग को याद हो जाए। अब देखते हैं, in single circulation the blood passes through the heart only once, एक बार। अब वो एक बार क्या होगा वो भी जानना जरूरी है। During each cycle as in fishes, fishes हमारे कौन से सब, हमारे कौन से क्लास के पार्ट हैं? ये हैं पाइसेस, ठीक है, पाइसेस के पार्ट हैं, क्लास, क्लास पाइसेस। आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे ये कौन से फाइलम, कौन से सब फाइलम, कौन से हमारे किंगडम या सब किंगडम, सॉरी फॉर राइटिंग, और कौन से किंगडम के पार्ट हैं, सब बताएंगे आप मुझे कमेंट सेक्शन में। लेट्स सी हाउ मच, आप लोग, आप लोग कितना ऑलरेडी पीछे का नॉलेज आता है। ये एक साथ इसी ऑर्डर में आप मुझे बताओगे। डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, डीऑक्सीजनेटेड मतलब जहाँ से ऑक्सीजन निकल चुकी है, डी इस वर्ड का मतलब क्या है, निकल चुका है। Deoxygenated blood is pumped from the heart towards the gills. अच्छा, गिल्स की तरफ क्यों भेजता है भैया? गिल्स फिशेज में सेंटर है किसका? Respiration का। हम लोग जब कॉलेज में तो हम लोग डिस्कस करते थे कि अगर ये आप लोग भी पढ़ोगे, जब जो बच्चे बीएससी करते हैं या हायर स्टडीज़ करते हैं एमबीबीएस और नीट रिलेटेड, उनको आता है कि गिल्स कैसे वो करता है, सॉल्टी वाटर को कैसे एब्जॉर्ब करता है, फिर उस वाटर से कैसे वो ऑक्सीजन कैरी करता है। तो हमको लगता था कि वो एच टू ओ को तोड़ रहा है, लेकिन रियल में बात ये थी कि वो पानी के अंदर जो अवेलेबल ऑक्सीजन है वो एब्जॉर्ब करता था, नॉट एच टू ओ को तोड़ता था। तो हमारे दिमाग में ये डाउट था, तो आप लोग ऐसे डाउट मत रखिए, सीधा जाने के वाटर के अंदर भी ऑक्सीजन, डिजॉल्व ऑक्सीजन रहता है, वो एब्जॉर्ब करता है गिल्स। तो ये गिल्स के पास क्यों भेजता है, डीऑक्सीजनेटेड को क्यों हमारे गिल्स के पास भेजता है या फिश के गिल्स के पास भेजता है? क्योंकि इसमें ऑक्सीजन नहीं है, गिल्स के पास जाएगा ऑक्सीजन मिल जाएगी, फिर वहां से पूरी बॉडी में भेज देगा। Where it undergoes the oxygenation. देखिए, this oxygenated blood moves towards the various parts and gets deoxygenated. क्यों डीऑक्सीजनेटेड हो जाता है? क्योंकि जो टिश्यू है वो ऑक्सीजन को यूज करके एनर्जी बना लेती है और यहाँ से ऑक्सीजन खत्म हो गया, सी ओ टू निकल जाता है, तो ब्लड हो गया deoxygenated and return back to the heart for the next cycle. तो आपको एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट से याद रखना है कि ये हार्ट का इसमें सिर्फ काम है जो सिंगल वाले में, सिर्फ डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को पंप करना, बस एक बार, एक बार। और कौन से वाले ब्लड को सिर्फ पंप करते हैं? डीऑक्सीजन। अपने दिमाग में ये बात बैठा लीजिए, अदरवाइज डाउट आप लोग के मन में रहता है कि इसे सिंगल क्यों बोला एंड एक्चुअली ऑक्सीजनेटेड पंप करता है या डीऑक्सीजनेटेड। नहीं, सिर्फ ये सिर्फ और सिर्फ एक ही काम करता है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को भेजता है गिल्स की तरफ, बस एक ही काम है इसका। नेक्स्ट ये देखिए, यहाँ पे वेंट्रिकल्स एंड एट्रियम दिया है। एट्रियम जनरली आप लोग ह्यूमन में जाओगे तो ये आगे और डिटेल में पढ़ोगे, ये हमेशा जो रहता है डीऑक्सीजनेटेड, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को, या ये इसको बोलते हैं एट्रियम ब्लड कलेक्ट करता है, ये ब्लड कलेक्शन का सेंटर है। और वेंट्रिकल्स ब्लड पंपिंग का, पूरी बॉडी में ब्लड पंप करता है, पंप करता है। पूरी बॉडी से ब्लड कलेक्ट कौन करता है? एट्रियम। और पूरी बॉडी में ब्लड पंप कौन करता है? हमारे वेंट्रिकल्स। तो यहाँ पे भी वही सिस्टम आपको दिख रहे हैं कि हार्ट्स ने क्या किया यहाँ से कि पूरी के पूरी बॉडी जो हमारे ब्लड थे उसको पंप किया, कहाँ पे? गिल्स के पास, देखिए यहाँ पे, ठीक है। तो पंप करने का काम जैसे बोला था वेंट्रिकल्स का होता है। और यहाँ से रेड दिख रहा है तो दिख रहा है आपको, जैसे मैंने पिछला बताया था रेड ब्लड को हम जनरली वो क्या होती है? आर्टरी होती है। फिर हमारे देखिए यहाँ पे टिश्यूज़ ने हमारे इन्वॉल्व यहाँ पे यूज़ कर, कर लिया इसे, और वापस से डीऑक्सीजनेटेड वेंस के थ्रू अब हमेशा ब्लड कलेक्शन कौन करता है? एट्रियम। तो देखिए यहाँ पे एट्रियम के पास ये कलेक्ट हो जाएगा, तो इसके बाद ये फिर से पंप करेगा, ये साइकिल बनती रहेगी और सिंगल circulation खत्म होता है। Since heart of fish carries only deoxygenated blood, it also called as the venous heart. Venous heart क्यों? क्योंकि वेंस में क्या होता है? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, नेटेड ब्लड, और ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कौन कलेक्ट कर रहा है? हार्ट। और हार्ट इसको क्या कर रहा है? पंप किसमें? गिल्स में। इसलिए हार्ट के पास हमेशा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ही पहुंच रहा है, और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड का सेंटर को वेंस बोलते हैं, इसलिए इसे वेनस हार्ट बोलते हैं, ठीक है। आप वेनम से मत कंफ्यूज कर लेना इसे, ठीक है। अब double circulation, double circulation में देखते हैं क्या होगा। दो बार पंप करेगा, सिंपल सा बात है। In double circulation blood passes through the heart twice during each cycle. एक साइकिल में दो बार वहां से हार्ट पंप करेगा। देखते हैं कैसे। It occurs in birds and mammals. आप मुझे फिर से वही जो क्वेश्चन पूछा था, phylum sub phylum kingdom sub kingdom, मुझे बर्ड्स एंड मैमल्स का बताओगे और इसके क्लास के बारे में बताओगे, बर्ड्स कौन से क्लास में आते हैं। In these animals heart pumps, देखिए यहाँ पे deoxygenated blood to the lungs. क्यों लंग्स के पास क्यों? ऑक्सीजनेशन के लिए। And it returns to heart as oxygenated blood. And ये फिर से ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड को भी पंप करता है दूसरी बार। तो this is called as a pulmonary circulation. Pulmonary word का मतलब क्या होता है? लंग्स से रिलेटेड।
लंग्स से रिलेटेड, तो इसे बोलते हैं पल्मोनरी circulation. आपको मैं जब हार्ट के बारे में पढ़ाऊँगा तो आप देखना वहाँ पे अलग-अलग, अ, circulation के टाइप होंगे, सिर्फ ह्यूमन हार्ट में ही, सिर्फ मैं बात करूँ ह्यूमन हार्ट में ही। तो बच्चे जनरली सोचते हैं कि ये कितने टर्मिनोलॉजी हैं। जी आपको ये बात कर, मतलब समझनी पड़ेगी कि जो भी लंग्स से रिलेटेड circulation होगा blood का उसे पल्मोनरी बोला जाएगा। तो यहाँ पे देखिए लंग्स के पास गया तो उसे क्या बोल दिया लोग ने, पल्मोनरी circulation. इसे आप जितना जल्दी समझ लें, आ, भले आप लोग अभी, आ, सोच सकते हैं कि ये सिर्फ ऐसे बोलने के लिए बात है, लेकिन प्लीज़ ये मेरी रिक्वेस्ट भी होगी कि ये सब वर्ड्स जानते रहिए, not only for debate but also for your knowledge. और एक बात ज-, बता दें कि जैसे बोलते हैं ना सूचना जनहित में जारी, कि ये किसी ना किसी को, आ, लाइफ में कभी ना कभी फेस करनी ही पड़ती है। ये सब, आ, जब हमारे पे कोई सिचुएशन आती है तब हम इन सब के बारे में जानते हैं। Otherwise it is better to know all this thing ahead in the time. आप पहले ये सब चीज़ जानो सो दैट कि आप फ्यूचर में कहीं कंफ्यूज ना हो और हर जगह जानते हो। जैसे मैं बात कर रहा हूँ कि कोई डिजीज़ की कहीं पे होपफुली किसी को ना हो, सब हेल्दी रहें, लेकिन अगर डॉक्टर बन जाते हैं वो तो आपको इस सबसे डील करना पड़ेगा। तब तक तो आप ज़्यादा नॉलेज ले चुके होंगे। फिर भी अगर आप जा रहे हैं कहीं एमबीबीएस के फर्स्ट ईयर में तो आपको पल्मोनरी circulation के बारे में पूछा जाए और आप पूरे, आ, ब्लैंक हो जाएं तो ऐसी चीज़ होनी नहीं चाहिए। आपको ध्यान रखना है पल्मोनरी circulation मतलब that is circulation which is related with the हमारे lungs. The oxygenated, oxygenated blood is pumped from the heart towards various body parts. तो जो पहला circulation था, देखिए यहाँ पे अगर ये हार्ट है, हार्ट ने भेजा इसे लंग्स के पास हमारे, ये देखिए लंग्स हमारे, तो ये यहाँ से हो गया पल्मोनरी circulation हमारा बोल दिए इसको। और किस लिए भेजा, ऑक्सीजन, और इसके बाद से ये वापस भेजता है इसके पास, ठीक है। तो इसने क्या किया, डीऑक्सीजनेटेड blood, अब ये ऑक्सीजनेटेड blood ये पूरी बॉडी में भेजेगा, ऑक्सीजनेटेड blood, ठीक है। दो बार पंप किया, एक बार पंप किया इसे लंग्स के पास भेजने के लिए, लंग्स ने वापस दे दिया। अब दूसरी बार पंप किया इसने इसे पूरे बॉडी में देने के लिए। तो ये पंपिंग की बात हुई। अब उसके बाद रिसीव भी करता है वो एट्रियम के थ्रू। तो ये हम देखेंगे जब हम डिटेल में हार्ट पढ़ेंगे तब। Oxygenated blood is pumped from the heart towards the various body parts except lungs. Important point to be noted, why not in lungs? इसका आंसर मुझे दोगे आप लोग, क्योंकि Respiration में मैंने बहुत अच्छे से बताया था कि लंग्स को पास, लंग्स के पास ऑक्सीजन कैसे पहुंचता है and return back to the heart as deoxygenated blood. तो वही बोला ना, अगर बॉडी यहाँ पे देखिए कि अगर इसने पूरा पहुंचा दिया हमारी बॉडी को तो ये कलेक्ट भी होता है किसके थ्रू, एट्रियम के थ्रू। एट्रियम हमारे हार्ट का अपर पार्ट होता है, देखो अभी बताया था, ये अपर पार्ट को एट्रियम बोलते हैं और लोअर पार्ट्स को हम वेंट्रिकल्स बोलते हैं। ये दो वेंट्रिकल्स, दो एट्रियम एंड रिटर्न ये this is, uh, this is this systematic circulation, very important.
अब सिस्टमैटिक का मतलब क्या है, which is not related with the lungs. तो कौन कौन से हमारे जो हैं लिंक नहीं है, तो पहला तो हुआ जो है ये ब्लड ऑक्सीजनेटेड ब्लड पंप किया पूरी बॉडी में, और दूसरा डीऑक्सीजनेटेड जो ब्लड हमने कलेक्ट किया, कलेक्ट किया एट्रियम के थ्रू। गाइस प्लीज जो भी मेरी बात को सुन रहे हैं अब भी अपने दिमाग में बिठा लो कि पहला पल्मोनरी को क्या बोल रहा था मैं, ये वापस से रिवाइज होगा। पहला उसने डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को लिया यहाँ पे, ये साइकिल में, यहाँ पे इस साइकिल से हार्ट के थ्रू डीऑक्सीजनेटेड, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को लिया। दूसरा ऑक्सीजनेटेड ब्लड को पंप किया, ब्लड को पंप किया है, ये ध्यान रखिए, और इसे एक्सेप्ट किया है, ये पल्मोनरी होगा। वहीं पे हमारा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कलेक्ट हो रहा है, देखिए उल्टा हो गया, यहाँ पे एक्सेप्ट हो रहा था, यहाँ पे कलेक्ट हो रहा है ऊपर वाले में, ये यहाँ पे, और ऑक्सीजनेटेड पंप हो रहा है, तो उसे बोलेंगे systematic circulation. Two types of circulation in double circulation you have to remember. And human heart shows double circulation, very good example, like double circulation का आप सिंपली दे सकते हो हमारा ह्यूमन हार्ट। एक डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन भी है कि पल्मोनरी आर्टरी, ये देखिए, और ये सब कैसे काम करते हैं। तो मैं वैसे बोल रहा था, देखिए अपर पार्ट्स को एट्रियम में बहुत सिंपलिस्टिक आपको समझाएगा, लेकिन ये ग्राफ अभी समझ आइए। और नीचे वाले पार्ट्स को हम बोलते हैं वेंट्रिकल्स, ठीक है। तो लेफ्ट और ये जनरली राइट, आपके आप सोचोगे कि ये तो राइट वाला आपके लेफ्ट में, नहीं, ये इसे व्यू किया जा रहा है डॉर्सल साइड से, हमारे डॉर्सल साइड से, इसलिए ये कन्फ्यूजन भी दूर कर लीजिए। और मैं ये जेन्युइन मिस्टेक्स बता रहा हूँ जो हम सीखते थे तो कहाँ हमें गलती होती थी कि हम लोग लेफ्ट वाले, हमारे लेफ्ट हैंड साइड वाले को लेफ्ट जानते थे, जबकि ऐसा नहीं है। इसे डॉर्सल साइड से देखोगे तो राइट है और लेफ्ट है। सो देखिए यहाँ पे हमारा, आ, यहाँ पे राइट वेंट्रिकल्स नीचे राइट, उसी के ऊपर राइट एट्रियम, लेफ्ट वेंट्रिक, एट्रियम के नीचे लेफ्ट वेंट्रिकल्स होंगे। तो ये पूरा सिस्टम जब हम देखेंगे हार्ट का पूरा कैसे काम करता है, तो वहाँ पे हम डिटेल में करेंगे हार्ट का पूरा स्ट्रक्चर, उसके अंदर कितने पार्ट्स हैं, कितने वॉल्स हैं, कहाँ कहाँ पे कॉर्डे टेंडे है, और हमारे कार्डियक मसल्स कहाँ पे होते हैं, सब के बारे में हम लोग जानेंगे जब हम हार्ट के पूरे के पूरे उसमें देखेंगे कि कैसे कैसे उसके अंदर सेक्शंस हैं। सो ये पार्ट हमारा खत्म होता है। नेक्स्ट पार्ट जो इसके बाद है, अभी भी हमको पूरा ह्यूमन हार्ट पढ़ने को नहीं आया है। इसके बाद आप लोग को W B C, R B C, R B C और प्लेटलेट्स के बारे में पढ़ना है, ये बात ध्यान रखिए, ठीक है। तो ये सब जब पार्ट्स हमारे हो जाते हैं, क्योंकि क्या होता है, एक तो हुआ कि पूरा सिंपल सिस्टम कैसे काम कर रहा है, दूसरा सिस्टम में क्या ट्रांसफ़र हो रहा है ये भी आपको जानना है। तो वो देखेंगे हम कि अभी कौन-कौन से चीज़ कहाँ कहाँ कैसे कैसे स्कैटर्ड है और कैसा उनका रोल है, कब वो ब्लड में मिलते हैं और कब वो ब्लड से बाहर निकलते हैं, ये भी समझ जाएंगे। और इसके बाद हम आ जाएंगे ह्यूमन हार्ट में।
और वहाँ पे हमारा चैप्टर नियरली ख़त्म हो जाएगा। सो गाइज, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो कि मैंने जो इन्फॉर्मेशन दिया आपको हेल्पफुल रहा, एंड जो भी मुझे जैसे कि कुछ बच्चों ने कहा था मेरी राइटिंग ख़राब थी, सो गाइज वो भी आप लिख सकते हो कि मैं इंप्रूव करने की कोशिश करूँगा, लेकिन ये जल्दी में मैं थोड़ा फटफट लिख दे रहा हूँ आप लोग कि आप लोग का टाइम बचता रहे, अदरवाइज मैं नेक्स्ट टाइम से और अच्छे से लिखने का ट्राई करूँगा। सो उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ अगर राइटिंग मेरी ख़राब हुई है। और जो भी अच्छी चीज़ हो, अगर आप लोग को लगे कि आपको मेंशन करने लायक है और हमें सपोर्ट करना चाहते हैं आप, तो प्लीज़ कमेंट करना, लाइक करना और इसे अपने दोस्तों में शेयर भी करना। सो तब तक के लिए बाय, हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नया टॉपिक के साथ, और have a nice day ahead guys, bye bye.